कि और ये विधेयक बहुत ही महत्व, इसके लिए मैं माननीय मंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, Ashok Vajpayee ji. Minister's reply. Honorable Health Minister.
माननीय अध्यक्ष महोदय, आज A R T और सरोगेसी बिल जो लॉन्ग टाइम से Rajya Sabha में पेंडिंग थे, सरोगेसी बिल और A R T bill last week में Lok Sabha ने पास किया और आज और कल दो दिन में इस बिल पर कुल मिला के सम्माननीय पंद्रह सदस्यों ने अपनी बात रखी है। उसमें ममता मोहंती जी, केसी जी, अयोध्याराम रेड्डी जी, के सोम प्रसाद जी, तंबी दुराई जी, कनक मेंदला जी, डॉक्टर वत्स साहब, अमर पटनायक जी, अजय प्रताप सिंह जी, जी के वासन जी, सीमा जी, डॉक्टर विकास महात्मय जी, कांता कदम जी और अशोक वाजपेयी जी, ये सभी सम्मानीय सदस्यों ने A R T और सरोगेसी बिल पर अपने विस्तार से अपना विषय भी रखा और अपने बात भी रखी। माननीय डेप्यूटी चेयरमैन साहब, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज तक दुनिया से दंपति आते थे और सरोगेसी और A R T देश में बहुत सालों से चल रहा है। शायद नाइनटीन सेवेंटी एट से इंडिया में सबसे पहला बालक का जन्म हुआ था आई वी एफ से और वो बालक का नाम था कनुप्रिया, थर्ड अक्टूबर नाइनटीन सेवेंटी एट। तब से देश में आई वी एफ हो रहा है, सरोगेसी हो रही है और उसको रेगुलेट करना बहुत आवश्यक था। दुनिया के लोग इंडिया में आए, हमारी महिला के कुख को किराए पे ले, बच्चा पैदा करके एमिनेंट छोड़ के चले जाए। माननीय अध्यक्ष महोदय, इंडिया में ये दिन अभी नहीं बचे हैं। समय बदल गया है। बदल के समय के साथ हमारी बहन बेटियों का सम्मान करना हमारी जिम्मेवारी है। इस बिल के माध्यम से हम हमारी महिला जिसको कुदरती तौर पर मातृत्व प्राप्त नहीं हो सक नहीं हो सके हैं, ऐसी महिला का सम्मान करने के लिए बिल लाए हैं। ये बिल ऐसी महिला जिस महिला बालक चाहती है, परिवार बनाना चाहती है, वो परिवार बनाने के अपने अधिकार से वंचित ना रहे, वो भी एक उसके उद्देश्य थे।
माननीय मंत्री जी के जवाब के अलावा कोई बात रिकॉर्ड पे नहीं जा रही।
लेकिन जब सालों से देश में क्या हो रहा था, कई ऐसी घटना देश में बनी जिस घटना को ये हमें तुरंत ही उसको रेगुलेट करने के लिए करने का हमें आवश्यकता महसूस हुई। पहले एक बार ये हुआ था दो हज़ार चौदह में, छब्बीस साल की एक महिला, उसको एग रिट्रीवल के दरमियान कुछ दिक्कत हुई और उसका मृत्यु हो गया। तो जब ए आर टी होता है तब एक को ओवरी को स्टिमुलेट करनी होती है और स्टिमुलेट ओवरी से एग निकाला जाता है। एक टेक्निकल प्रक्रिया है और ऐसी स्थिति में कोई महिला का मृत्यु हो जाए तो उसको प्रोटेक्शन होना आवश्यक है, उसको रेगुलेट करना आवश्यक है और उसकी जिंदगी ना जाए उसकी चिंता करने के लिए भी आवश्यक होता है। इसको ध्यान में रखते हुए भी ये बिल ला गया है। और माननीय डिप्टी चेयरमैन साहब, कई बार ऐसी ही घटना बनती है जो अविवाहित महिला छोटी एज में अपने ओवम को कभी कॉमर्शियल यूज कर लेती है, बेचती है और अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करने की, आर्थिक रिक्वायरमेंट पूरी करने की कोशिश करती है। ऐसी भी घटना बनी, ये भी नहीं होना चाहिए, उसको भी रेगुलेट करने की आवश्यकता है। और आंध्र प्रदेश में घटना घटी थी माननीय चेयरमैन साहब, जब सेवेंटी फोर इयर्स की एक महिला ने दो ट्विंस को जन्म दिया था और सेवेंटी फोर इयर्स के बाद ट्विंस को जन्म दे, उसको संभालना, उसको पालना, उसकी तो वो जब बच्चा बड़ा होता है तब तक तो वो उसकी एज पूरी हो जाती है और एथिकली भी वो ठीक नहीं लगता और शारीरिक दृष्टि से भी मेडिकल साइंस भी ऐसा कहता है कि इतनी एज में गर्भधारण नहीं करना चाहिए, तो उसको कैसे रेगुलेट करे। अनएथिकल प्रैक्टिस होती है, उसको भी रेगुलेट करने की आवश्यकता है। और कई बार ये भी होता था, ये आई वी एफ सेंटर तो थे पर लेकिन रेगुलेशन नहीं थे, सरोगेसी तो होती थी लेकिन कोई रेगुलेशन प्रावधान नहीं होने से कई बार सेक्स सिलेक्शन भी हो जाता था, मल्टीपल एम्ब्रियो ट्रांसप्लांट भी हो जाता था। एक बहुत महत्वपूर्ण बात यहां निकली है, उसमें गैमेट्स का मिक्सिंग। कोई ऐसा चाहे कि मुझे इस टाइप का बालक चाहिए, वो उसकी आई ऐसी होनी चाहिए, उसका कलर बहुत वाइट होना चाहिए, तो उसमें कभी गैमेट्स का मिक्सिंग भी हो जाता है। वो अच्छा नहीं है, वो सही नहीं है सभ्य समाज के लिए, उसको रेगुलेट करने की आवश्यकता होती थी। ये सारी चीजों को देखते हुए ई आर टी बिल में उसका प्रावधान किया गया, उसको कैसे रेगुलेट किया जाए, उसको कैसे कंट्रोल करके हम जो महिला मां बनना चाहती है, परिवार बनाना चाहती है, उसको अवश्य मदद करें, उसको मदद करना है। प्रोग्रेसिव बिल भी है और हमारे देश के कुल मिला के भावना और महिलाओं का शोषण को अटकाने का भी बिल है। और आज तक का एक पीरियड इस टाइप का गया है जिसमें महिला सरोगेसी करती थी लग्जरियस के लिए, it's not good. एक महिला अपनी लग्जरियस के लिए वो सरोगेट्स करे, ये ठीक नहीं है, तो उसको भी रोकने की आवश्यकता थी। और जिसको आवश्यकता है, जो बच्चा पैदा नहीं कर सकती है, वो क्लिनिकल उसमें कोई कमी है, ऐसी ही महिला सरोगेट्स का यूज करके अपने मातृत्व धारण करे तो उसको अधिकार भी मिले और स्वाभाविक तौर पर वो माँ भी बन सके और अपना परिवार भी बच, बचा सके। ये सारा विषय को देखते हुए ये दोनों बिल लाए गए हैं। और दोनों बिल जब पहले Rajya Sabha में सरोगेसी बिल आया, मैं अभिनंदन देना चाहूंगा, उस वक्त सिलेक्ट कमेटी बनी, भूपेंद्र यादव जी हमारे सिलेक्ट कमेटी के चेयरमैन हुआ करते थे, उसकी अध्यक्षता में बहुत विस्तार से उस पर डिस्कशन हुआ। और सरोगेसी बिल तो दो हज़ार सोलह में शुरुआत हुई थी और दो हज़ार सोलह में एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स में गया, उस वक्त आ, उसके ऊपर विस्तार से बातचीत हुई, वो Lok Sabha में आया, Lok Sabha में पारित हो गया, Lok Sabha का कार्यकाल समाप्त हो गया, बाद में वो फिर से बिल लाया गया, फिर Lok Sabha ने पारित किया, Rajya Sabha में आया, Rajya Sabha की सिलेक्ट कमेटी ने उसके ऊपर बहुत गहन चर्चा की थी, कई सुझाव भी दिए और महत्वपूर्ण सुझाव दिए, जो सुझाव हमने मान भी लिए और कई सुझाव ऐसे हैं जिसको हम जिसको हम रूल्स में भी ला सकते हैं। ऐसा करके और ये उसको जब ये दोनों को और उस वक्त ये सिलेक्ट कमेटी ने अपना सुझाव दिया था और सिलेक्ट कमेटी ने कहा था कि केवल आप केवल आप सरोगेसी बिल लाएंगे और ए आर टी बिल नहीं लाएंगे तो सरोगेसी बिल का कोई महत्व नहीं है।
प्लीज प्लीज आपस में बात ना करें,
तो सरोगेसी बिल के साथ ए आर टी बिल भी लाना चाहिए और ए आर टी बिल और सरोगेसी बिल दोनों संयुक्त आए तब तक Rajya Sabha में उसको रखे और ए आर टी बिल Lok Sabha में पास होने के बाद ही Rajya Sabha उसको पारित करे, ऐसा रिपोर्ट सिलेक्ट कमेटी ने दिया था।
कोई और बात रिकॉर्ड पे नहीं जा रही है।
उसको संज्ञान लेके हम ए आर टी बिल राज Lok Sabha में लेके आए। Lok Sabha में भी वो स्टैंडिंग कमेटी में गया, स्टैंडिंग कमेटी ने भी चौंसठ जितने सुझाव दिए, सुझाव पर भी हमने विस्तार से डिस्कस किया, उसमें कई सुझाव हमने ज्यादातर सुझाव मान लिए और सिलेक्ट कमेटी ने भी जो सुझाव दिया है सरोगेसी बिल पर, उस पर भी हमने विस्तार से उसके पर विचार विमर्श किया और उसको भी हमने माना। और उसमें सरोगेसी का लाभ और ए आर टी का लाभ क्या कौन कौन ले पाएंगे, कि यहाँ बातचीत आई कि भाई जो सिंगल महिला है और वो जो जो मातृत्व धारण करना चाहती है उसका लाभ ले सकती है, नहीं ले सकती है। और सिंगल महिला को ए आर टी का लाभ मिल ही सकता है, इसलिए उसको सरोगसी की आवश्यकता वैसे ही नहीं रहेगी। ए आर टी का लाभ लेके भी वो अपना परिवार को बचा सकती है। और ए आर टी बिल में कौन लाभ ले सकते हैं दोनों बिल का, या तो ये व्यवस्था का, तो जो भारत की विवाहित महिला है, पति पत्नी है, वो उसका लाभ ले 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 सकती है। लेकिन अविवाहित स्त्री, अविवाहित महिला ए आर टी का लाभ ले सकती है और विधवा भी ए आर टी का लाभ ले सकती है, सरोगसी का भी लाभ ले सकते हैं। कोई विधवा हो गई, कोई कोई कारण से उसके पति नहीं रहे, ऐसी स्थिति में विधवा को अपना फैमिली बनाना है तो विधवा वो स्वयं सक्षम है, वो अपने स्वयं मातृत्व धारण कर सकते हैं। लेकिन कभी विधवा है और वो मातृत्व धारण करे ऐसी स्थिति में नहीं है और फैमिली बनाना चाहती है तो वो सरोगेट्स का उपयोग कर सकती है। वैसे भी कई बार ऐसी घटना होती है जिसमें डिवोर्स हो गया हो, और डिवोर्स हो गया हो तो महिला अकेली हो गई और वो फैमिली बनाना चाहती है, वो पुख्त है और वो स्वयं मातृत्व धारण करना करना चाहती है तो वो ए आर टी का लाभ ले सकती है। और वो ऐसी स्थिति में वो डिवोर्सेस हो गई लेकिन वो मातृत्व धारण करे ऐसी स्थिति में नहीं है तो क्या करे, वो बच्चा पैदा करने की स्थिति में नहीं है तो क्या करे, तो वो सरोगेट्स का भी उपयोग कर सके, ऐसा भी उसमें प्रावधान किया गया है। और दूसरा, जो ओ सी आई और एन आर आई के लोग हैं वो जो इंडिया में आके यहाँ सरोगेट्स का उपयोग करके बच्चा पैदा करते थे, कॉमर्शियल यूज कर लेते थे और महिलाओं का शोषण करते थे और कई बार अमेंडमेंट करके चले जाते थे। ऐसा नहीं, उसको भी जो ही महिला विदेश में, जो भी कपल विदेश से आए इंडिया में, सर कोई अपने तरह से तैयार हो, कोई महिला तैयार हो उस, उसको सरोगसी के लिए, तो भी उसके यहाँ ये कानून है, जो यहाँ हमारे यहाँ बच्चा पैदा हो उसको वो नागरिकत्व दे सकता है, वो वहां नागरिकत्व नहीं देंगे और यहाँ बच्चा पैदा करेंगे तो क्या फायदा। तो हमने ये भी प्रावधान रखा, बहुत उंडान से उसको देखा है, समझा है। और विवाहित महिला को भी हम जब ए आर टी का लाभ लेती है तो हमने प्रावधान रखा है कि दो तीन साल वो प्रयास करे, वो बच्चा पैदा कर सकती है तो स्वयं करे, और इसलिए हमने उसकी मिनिमम एज इक्कीस से पचास रखी है। और जब वो सरोगसी के लिए प्रयास करती है तो हमने उसको तेईस से पचास रखा है, क्योंकि पहले अपने यहाँ स्वयं जो बच्चा पैदा करे इसे सक्षम है तो उसको सरोगेट्स का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं है, तो वह पहले प्रयास करे और उसके बाद ही वो सरोगसी का रास्ता ले। दूसरा, हिंदुस्तान में एक ट्रेडिशन भी है गोद लेना, ये भी एक काउंसलिंग का विषय है और हमारी यही सही ट्रेडिशन है और ये परंपरा चली आई है। फैमिली में कोई व्यक्ति माता पिता नहीं बन सकते हैं, मदर फादर नहीं हो सकते, या तो बच्चा पैदा नहीं कर सकते हैं, तो अपने भाई का, रिलेटिव्स का, रिश्तेदार का बेटा बेटी वो गोद ले लेते हैं। तो ये भी एक ऑप्शन है और ऑप्शन ये बिल में लाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन ये ऑप्शन हम स्वीकार भी कर सकते हैं और उसका उपयोग भी कर सकता है। और दूसरा, माननीय अध्यक्ष महोदय, हमने सरोगेट सरोगेट मदर कौन बन सकती है, तो सरोगेट मदर बनाने के लिए हमने तय किया है कि ये महिला परिणित ही होनी चाहिए, विवाहित ही होनी चाहिए, जिंदगी में वो उसका कॉमर्शलाइजेशन ना हो जाए। यहाँ कई सम्मानीय सदस्यों ने कहा कि एक देश में बड़ा कारोबार होगा, इंडस्ट्रीज खड़ी होगा। माननीय अध्यक्ष महोदय, ये इंडस्ट्रीज नहीं है और नहीं इंडस्ट्रीज उसको कभी बनाना चाहिए। ये नहीं देश की इनकम का साधन होना चाहिए। ये मातृत्व धारण करने का विषय है। जिस दंपति जो संतान नहीं है वो संतान पैदा करना चाहते हैं, मातृत्व धारण करना चाहते हैं, फैमिली बनाना चाहते हैं, उसके लिए सरोगेसी है, उसके लिए ए आर टी है। ये कॉमर्शियल बन जाए और देश में वो इंडस्ट्रीज के तौर पर विकसित डेवलप हो जाए, ऐसा कभी नहीं हो, इस भावना के साथ ये विषय को लाया गया है। और दूसरा, उसमें इसलिए ही ये प्रावधान किया है कि उसका कमर्शलाइजेशन ना हो जाए, इसलिए एक महिला एक बार ही एक बार ही सरोगेट मदर बन सकती है, बार बार नहीं बन सकती है। और एक चाइल्ड हो उसको, वो मिनिमम तीन साल का हो गया हो बाद में ही एक, क्योंकि एक बार जब बालक पैदा करने की क्षमता उसकी है तो पता चल जाता है कि नहीं वो हेल्दी है और बालक पैदा कर सकते, तभी वो सरोगेट मदर के रूप में आए, जैसे उसका शोषण होने की संभावना ना रहे। और उसमें जब ये जब ये स्थिति में आती है तो उसका कॉमर्शियलाइजेशन ना हो जाए, ये भी एक आवश्यक है। और डैमेट गैमेट्स डोनर की एज क्या होनी चाहिए वो भी तय किया गया है, क्योंकि जब हम कोई गैमेट्स देते हैं तो उसकी एक एज सुनिश्चित हो, जैसे वो गैमेट्स का मिसयूज ना हो, कमर्शलाइजेशन ना हो। और ये जो रजिस्ट्रेशन हम करते हैं ए आर टी के अंतर्गत कई क्लिनिक है, आज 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 माननीय डिप्यूटी चेयरमैन साहब कोई व्यवस्था ही नहीं है। कोई आई वी एफ क्लिनिक है, ये क्लिनिक का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, वो क्लिनिक के पास कोई रिकॉर्ड नहीं है। और एम्ब्रियो बनाने के लिए क्लिनिक का उपयोग होता है, लेबोरेटरी का उपयोग होता है, तो लेबोरेटरी में कितने एम्ब्रियो बना उसका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, एम्ब्रियो किसका है, किसको देना है, कोई प्रावधान नहीं है। इसलिए वो ऐसे ही चलते रहते हैं। वो इतनी बड़ी ये इंडस्ट्रीज ना बन जाए, ये सचमुच में मातृत्व धारण करने का एक विषय रहे, इसलिए उसको रेगुलेट करना आवश्यक था। ये सब सारे चीजों को हमने अच्छी तरह से देखा है। और जब डोनर है, महिला है ए आर टी में, या तो सरोगेट्स मदर के रूप में काम करेगी, उसकी हेल्थ की चिंता करना बहुत आवश्यक होता है। और शायद जैसा मैंने एग्जाम्पल दिया कि एक तेईस साल की एक महिला जब उसका ओवम लेने के लिए उसको स्टिमुलेट किया गया ओवरी को, उस वक्त आ, उसका मृत्यु हो गया, या तो उसकी हेल्थ पर कोई नेगेटिव इफेक्ट हो गए, तो ऐसी स्थिति में उसका इंश्योरेंस होना बहुत आवश्यक है। ऐसा आज के दिन में तो कुछ है ही नहीं, तो हमने रेगुलेशन के माध्यम से लाया गया है कि ए आर टी में जो महिला भाग लेगी और जिसका ओम जिसका ओवम लेना है, ऐसी महिला को ट्वेल्व मंथ तक का इंश्योरेंस लिया जाएगा और सरोगेट्स मदर के रूप में काम करेगी। ये महिला का छत्तीस महीने छत्तीस महीने का इंश्योरेंस लेना कंपलसरी है। जैसे भविष्य में उसकी हेल्थ पर कोई नेगेटिव इफेक्ट हुई हो तो इंश्योरेंस के माध्यम से उसको कंपनसेशन मिल सके। बाद में तो किसी ने ले लिया और चला गया, महिला का जो होना है हो, ये नहीं चलेगा देश में अभी, और इसलिए ये भी प्रावधान उसमें किया गया है। दूसरा, उसका कॉमर्शलाइजेशन ना हो जाए, जो महिला है उसका शोषण ना हो और कोई सेक्स सिलेक्शन ना कर रहे, कोई गैमेट्स का मिक्सिंग ना कर रहे, कोई कोई नियम जो बनाया गया है उसको ना तोड़े, ये भी बहुत आवश्यक है। सब एथिकल प्रैक्टिस से ही हो, इसलिए ये बिल में प्रावधान किया गया है। पजेशन का, जेल का प्रावधान किया गया है, सजा का प्रावधान किया गया है। उसमें ये सब काम करने वाले लोगों को क्या क्या सजा करेंगे, तो पहले तो हम जो फर्स्ट बार सजा कर, करेंगे उसको फर्स्ट टाइम हम पांच से दस लाख तक का जुर्माना करेंगे, क्योंकि आप जो एथिकली प्रैक्टिस का वायोलेशन कर रहे हो, आपके सामने हम पांच से दस लाख, कोई अनएथिकल प्रैक्टिस करने वाले व्यक्ति भी हो, या तो हॉस्पिटल हो, या तो लेबोरेटरी हो, कोई भी हो, तो उसके सामने पांच से दस लाख का जुर्माना उसको दंड किया जाएगा। और उसके बाद सेकंड टाइम जो उसका हैबिट हो गई हो, या तो बदइरादा से उन्होंने बार बार किया है, तो उसको दस से बीस लाख का दंड और आठ साल की सजा भी करेंगे, क्योंकि अनएथिकल प्रैक्टिस करके किसी के जीवन के साथ खिलवाड़ करना उचित नहीं है, तो उसको सजा का प्रावधान भी किया गया है। वैसे ही सरोगेसी में भी कोई रूल्स रेगुलेशन का वायलेशन करेगा तो उसको भी दस साल तक की सजा का जोगवाई किया गया है। माननीय डिप्यूटी चेयरमैन साहब, सारा विषय को दोनों बिल लाने के पहले ये भी जब राज्य Rajya Sabha में सरोगेसी बिल पर पहले भी दो दिन तक डिस्कशन हो गया है, उस वक्त भी कई सुझाव आए थे, सिलेक्ट कमेटी ने उसका संज्ञान भी लिया था। सिलेक्ट कमेटी स्वयं कई स्टेट में जाके प्रत्यक्ष जहां सरो सरोगेट्स और ए, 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 जो जहां इस काम होता है, ऐसे आई वी एफ की क्लिनिक की भी उस, उन्होंने मुलाकात ली और ए आर टी के प्रोसेस को अच्छी तरह से समझा और उसके साथ बातचीत किया, हॉस्पिटल की मुलाकात ली, लेबोरेटरी की मिला मुलाकात ली, इस काम से जुड़े हुए डॉक्टर के साथ कंसल्टेशन किया और उसके बाद अपने अपनी रिपोर्ट रखी, एक्सपर्ट लोगों से भी बातचीत किया और Parliament के फ्लोर पर Lok Sabha और Rajya Sabha में इतना विस्तार से बातचीत, डिस्कशन और सुझाव के बाद ये बिल लाया गया है। मैं सदन को प्रार्थना करता हूं कि यूनानिमसली दोनों बिल को पास करें।